Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com.
Hello दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Testbook dot com. आप सभी लोगों का हमारे इस चैनल पे स्वागत है। तो गाइज आज है दिवाली का दिन, आप सभी लोगों को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। पटाखे फोड़िए, दिए जलाइए और खुशियां लाइए, बड़ों का आशीर्वाद लीजिए और छोटों का प्यार पाइए। तो गाइज इसी उम्मीद के साथ मैं पंकज चौबे वापस से आपके साथ जुड़ चुका हूं आपके एसएससी जीडी की तैयारी को एक अलग मुकाम पर लेकर के जाने के लिए, और यही मॉक टेस्ट दिलाएंगे वर्दी। रुकना नहीं चाहिए गाइज, इसलिए आप पेपर देखिए और यहाँ पर जो भी क्वेश्चन का जवाब आपको पता है आपको यहाँ पर जवाब देना है और आगे बढ़ते चला जाना है। शुरू किया जाए गाइज, जल्दी जल्दी क्वेश्चन को बनाते हैं। यहाँ पर एक एक चीज को देखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है कि जो हमारा घग्गर रिवर है इसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है? That was the Aravalli है ना, शिवालिक या माउंट, माउंट आबू या इनमें से कोई नहीं। तो जनता को यहाँ पर क्या लग रहा है, सही जवाब क्या होना चाहिए? तो गाइस एक क्वेश्चन पूछा था, काली बंगान कौन सी नदी के किनारे है? काली बंगान जो कि राजस्थान की हमारी एरोलॉजिकल साइट है वो हमारी घग्गर रिवर के किनारे है। यह हमारी शिवालिक की श्रेणियों से निकलती हरियाणा को टच करते हुए काली बंगान राजस्थान तक जाती रिवर हमारे यहाँ पर दो नंबर शिवालिक की श्रेणियों से निकलती है। बहुत सारे लोगों को अरावली लग रहा था, गलत है, है ना। तो गाइज ऐसे क्वेश्चन हमारे एग्जाम में गलत नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट काली बंगान कौन सी रिवर पे है? तो यह हमारे घग्गर रिवर के ऊपर सिचुएटेड है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि इनमें से नियोलिथिक साइट का हमारे जो एविडेंस है, एविडेंस मतलब प्रूफ है, स्थल कुंड कहां पर देखने को मिलेगा? बर्जहोम, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां, चिरंद है या मस्की है? तो गाइस सोचिए क्या होना चाहिए। क्वेश्चन आपके सामने पड़ा हुआ है और एसएससी जीडी ने पिछली बार भी नियोलिथिक साइट का एक क्वेश्चन पूछा था। अगर तुम्हारे सेट में ये क्वेश्चन आ गया तो क्या जवाब दोगे? सब सेट में नहीं था, सिर्फ एक सेट में नियोलिथिक साइट का पेपर आया था हमारे एसएससी जीडी के एग्जाम में। क्या लग रहा है जनता यहाँ पर बोले है सर बुर्ज होम होना चाहिए, हमारे कश्मीर के पास में ये साइट पाई गई जहां पर नौ पाषाण का स्थल कुंड देखने को मिला, जो काफी हमारे चर्चा में भी था 2018 के समय में। तो यहाँ पर बुर्ज होम यहाँ पे बिल्कुल सही है। लेकिन मैं ब्रह्मगिरी की बात कर देता हूं। ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां कर्नाटक में है, जहां से हमारी कावेरी नदी का उद्गम होता है। कावेरी नदी का उद्गम ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से होता है, यह भी याद रखना है। और मस्की का शिलालेख अशोक ने बनवाया था। तो ये दो ऑप्शन है जो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं। मस्की का जो शिलालेख है ये अशोक के द्वारा बनाया गया था। राजा भोज हवाई अड्डा कहां पर देखने को मिलेगा? तो बेटा राजा भोज जो कि हमारे एक बहुत ही बड़े बोल सकते हैं कि राजा हुआ करते थे, इन्होंने हमारे बोल सकते हैं कि मध्य प्रदेश के आसपास के एरिया को बहुत डेवलप किया। और ये जिस वंश के राजा थे वो भोपाल से जुड़ी हुई हमारी शताब्दी या भोपाल से जुड़ी हुई हमारी चीज़ों का निर्माण किया और भोपाल में से जो रहने वाले होंगे, जहाँ के ताल बड़ा फेमस है, उसके बीचों बीच राजा भोज की एक बहुत बड़ी सी मूर्ति भी लगी हुई है। तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के हवाई अड्डे को राजा भोज बोलते हैं। बनारसी के एयरपोर्ट को हम लोग बोलते हैं लाल बहादुर शास्त्री, है ना। लखनऊ के एयरपोर्ट को चौधरी चरण सिंह और रायपुर के एयरपोर्ट को स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट बोलते हैं। गाइस अभ्यास करना होता है, है ना। सर को चीजें इसलिए याद रहती है कि अभ्यास, है ना, बार बार यही काम रहता है, तो आप लोग भी अभ्यास करेंगे तो आपको चीजें भी याद रहेंगी। प्राकृतिक रूप से जो इमली होती है, टर्माइट्स जो होती है, उसमें कौन सा एसिड होता है? ऑक्सैलिक है, that was the ascorbic acid है, टार्ट्रिक है या टैनिक है? इमली में कौन सा एसिड होता है, ये पूछ रहे हैं क्वेश्चन। यहाँ पे जनता क्या बोलना चाहेगी? तो गाइज अगर हम लोग oxalic acid, ascorbic acid, tartaric acid, tannic acid में बात करेंगे तो ऑक्सैलिक एसिड टमाटर में होता है, ठीक है ना। एस्कॉर्बिक एसिड सभी खट्टे फलों में होता है, जितने भी हमारे सिट्रस फ्रूट्स उसमें हमारे एस्कॉर्बिक एसिड और टार्ट्रिक एसिड इमली में होता है, और टैनिक एसिड जो होता है वो चाय में होता है, है ना। तो यहाँ पर इमली कहा गया, तो इमली जो है वो हमारा तीसरे नंबर पे टार्ट्रिक एसिड के ऊपर टिक करना है। अंक सबको मिलना चाहिए। ये क्वेश्चन गलत हो गया ना तो बेटा बहुत दुख की बात होगी, ये बहुत पीछे आपको ले जाएगा रैंक में। चलिए खैर कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। टार्ट्रिक एसिड के बाद इनमें से कौन सा हमारा फ्री लिविंग वेजेस या हमारा लिविंग वेजेस फॉर वर्कर्स, मतलब कम से कम आप इतनी मजदूरी तो दीजिए ही कि एक वर्कर अपना जीवन यापन कर सके। कौन से आर्टिकल में लिखा है? 45, 48, 43 या 41 में? <clears throat> कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन का पता नहीं। तो ये हमारे राज्यों के नीति निर्देशक तत्व हैं, जहां पर हमारे देश को ये बताया गया है राज्य को डीपीएसपी ऑफ स्टेट पॉलिसीज में कि आप इनको फॉलो करिए तभी हमारे समाज का भलाई होगा, समाज का भला इनसे होगा। तो गाइज यहाँ पर जो सही जवाब होना चाहिए, correct answer is option number three, forty three number वाला आर्टिकल। गाइज 36 से लेकर के 51 तक में हमारे डीपीएसपीज को दर्शाया गया है, है ना। ये कौन से में बेटा, पार्ट नंबर, हमारे पार्ट नंबर 4 में देखने को मिलेंगे, और इनको हमने आयरलैंड से अडॉप्ट किया है, है ना। आयरलैंड से हमने इसको अडॉप्ट किया। अब आयरलैंड से हमने जो जो चीजें अडॉप्ट की हैं उसमें हमारा डीपीएसपी है, इसके अलावा election of president, election of president भी हमारा यहीं से लिया गया है। तो हमको ये चीजें याद रखनी है। आगे चलते हैं, नेपाल का जो मंकी टेम्पल है इसको आप किस नाम से जानते हैं? पशुपतिनाथ, बुद्ध सुम्बा, स्वयंभू टेम्पल या बर्रा क्षेत्र। गाइस पूरे वर्ल्ड का एकमात्र ऐसा देश जो पूरी तरीके से हिंदू राज्य है, हिंदू देश है, यही हमारा एकमात्र देश है, ठीक है। तो क्या होना चाहिए? चलिए तो यहाँ पर जनता बोली है कि सर सही जवाब होना चाहिए दैट वाज द स्वयंभूनाथ, इसको हम लोग मंकी टेम्पल भी बोलते हैं। बेटा पशुपतिनाथ ये हमारे काठमांडू में है और ये हमारे आ, बोल सकते हैं कि सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में एक है पूरे नेपाल का। ये काठमांडू उसकी राजधानी, वहीं पर आपको देखने को मिलेगा। और गाइस काठमांडू में ही सार्क कंट्रीज का हेडक्वार्टर भी है, है ना। अब गाइज यहाँ पर अगर देखेंगे तो नेपाल में का भी करंट अफेयर्स में भी न्यूज था कि हमारे पीएम साहब जो नेपाल के शेर बहादुर दोएबा बने हुए हैं जुलाई में, तो वो भी आपको याद रखना है, Sher Bahadur Deuba is the PM of Nepal. अब एक क्वेश्चन है, highest percentage of carbon is present in, carbon का सबसे उच्च प्रतिशत कौन से हमारे कोयले में होता है? एंथ्रेसाइट, विटुमिनस, लिग्नाइट या पीट, किसमें हमारे कार्बन का सबसे उच्च प्रतिशत होगा? बेस्ट क्वालिटी का हमारा कोयला कौन सा है? <clears throat> तो यहाँ पर जनता सही जवाब होना चाहिए। हमारे जो बेस्ट क्वालिटी का कोयला है दैट वाज एंथ्रासाइट, सबसे बेस्ट है। सबसे हमारे बीट पीट जो है ये सबसे हमारा आ, सबसे लो क्वालिटी का है, फिर हमारा लिग्नाइट आता है, फिर विटामिनस और सबसे अच्छा एंथ्रासाइट। तो ये उल्टा लिखा हुआ है, बेस्ट वाला, फिर सेकंड बेस्ट, फिर थर्ड बेस्ट और सबसे खराब लास्ट में। अभी आपको बताना है कि Cuddapah rocks are situated in, Cuddapah जो रॉक्स हैं ये कहां पर देखने को मिलेंगी? कुडप्पा, क्या लग रहा है मेरे अप्पा लोगों, क्या गेस कर सकते हैं? राजस्थान, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना या हमारे पंजाब में कहां पर होनी चाहिए? मुझे लग रहा है तुम्हारी जो जनता है ना मेरी पक्का आंध्र प्रदेश बोल रही होगी, आंध्र प्रदेश का आंध्र प्रदेश। तो बेटा आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही जवाब है। कटप्पा से बना है कुडप्पा, तो कटप्पा का जो हमारा शूटिंग हुआ था वो आंध्र प्रदेश में हुआ था, आंध्र प्रदेश में नहीं तेलंगाना में, हैदराबाद में हुआ था। तो वहां पर आंध्र प्रदेश का हमारा कुडप्पा रॉक्स देखने को मिलेंगे। तो ये सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। बहुत बढ़िया, मतलब खेल रहे हो तुम लोग अच्छे से दिवाली के दिन भी। गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, इसकी पुष्टि कौन से शिलालेख में या किसने की है? लुम्बिनी वन में हुआ था, ये किसने बताया? और वहां पर एक बहुत बृहद टेम्पल भी बनाया लुम्बिनी में। समुद्रगुप्त, हर्षवर्धन, अशोक या पुलकेशिन, हमारे गौतम बुद्ध के जन्म के बारे में किसने पुष्टि की है? जरा एक बार बताइए सोच के। सही जवाब है अशोक द ग्रेट ने हमारे यहाँ पर बताई हुई है। That was again correct answer. हमारे जो अशोक का जन्म लुम्बिनी वन में हुआ था, ये अशोक के शिलालेख में और अशोक के मंदिर में देखने को मिलेगा। Which soil is more suitable for crop like cashew nuts? काजू अगर मुझे उगाना है, काजू, कॉफी या हमें और मसाले उगाने हैं, तो किस प्रकार की मिट्टी में हमको देखने को मिलेगा जो कि हमें कर्नाटक और केरल के हिस्सों में दिखाई देती है? Laterite soil, black soil, alluvial soil या एराइड सॉइल? क्या होना चाहिए बच्चों इसका सही उत्तर? काजू जैसी फसल जो हमारे आ, किसकी मिट्टी के लिए फेमस है? तो यहाँ पर जनता बोले sir let red laterite soil, लाल हमारी जो लेटराइट सॉइल है उसमें आपको ये देखने को मिलेगा। करेक्ट आंसर इज एक नंबर। आगे चलते हैं, which of the following is a fundamental duty of every citizen as mentioned in the Indian constitution? भारतीय संविधान में उल्लेख निम्न में से कौन सा प्रत्येक नागरिक का एक मौलिक कर्तव्य है? पार्ट नंबर फोर ए में, पार्ट नंबर फोर ए में, आर्टिकल नंबर 51 ए में हमको देखने को मिलेगा। यहाँ पर हमारे प्रत्येक नागरिक का एक मौलिक कर्तव्य है अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना, हमारी संस्कृति और हेरिटेज को लेकर के प्रिजर्व रहना, ड्यूटी टू वोट या ड्यूटी टू पे टैक्सेस। क्या होना चाहिए दोस्तों? सही जवाब। <clears throat> तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए ड्यूटी टू पे हमारे प्रिजर्व द हेरिटेज साइट, और ये सब हमारा राइट है जो फंडामेंटल ड्यूटीज में 11 राइट लिखे हुए हैं, जैसे कि हमारे देश का सम्मान करो, राष्ट्रगान का सम्मान करो, एक्सीलेंस की तरफ बढ़ो, बूढ़ों बच्चों का, बच्चों को एजुकेशन के लिए भेजो। ये कुछ कर्तव्य जो एनसीईआरटी किताब में आपको पढ़ने को मिलेंगे। 11 बचपन से हम लोग देखते आते लेकिन कभी गौर नहीं किया, लेकिन एक बार देख लेना वो 11 कौन से फंडामेंटल ड्यूटी जो हमने यूएसएसआर से लिया है। इनमें से कौन सा एक एंजाइम है? एंजाइम इनमें से कौन सा है? ट्रिप्सिन है, सिमेटोस्ट्रोपिन है, इंसुलिन है या ग्लूकागन है? बेटा एंजाइम जो खाने को पचाता है और हार्मोन जो ब्लड में जाकर के हमारी बाकी की रेगुलेट करता है, जैसे कि रिप्रोडक्शन, कलर, हंगर, एंगर, है ना, ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल करते हैं, ये सब हमारे क्या है, हमारे हार्मोन्स हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया एंजाइम कौन है जो खोज खाने को पचाता है। तो सर ने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई थी, जिसके पीछे लगाओ सिन, वो पचाता है प्रोटीन को। किसको पचाता है? प्रोटीन को डाइजेस्ट करने का काम करता है। तो बेटा यहाँ पर अगर देखेंगे तो हमारा देखेंगे तो आता है सिन किसके पीछे लगा हुआ है, तो ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन, उसके बाद से आता है हमारा इरिप्सिन, इरिप्सिन, उसके बाद से क्या आता है हमारा, हाँ, उसके बाद से आता है पेप्सिन। ये सब प्रोटीन को पचाने वाले एंजाइम्स हैं, हाँ एंजाइम्स हैं। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं। आगे हमारे पास क्या आता है, इनमें से कौन सी नदी अपनी सहायक नदी एक मूसी नदी है? इनमें से किसकी सहायक नदी मूसी नदी है? मूसी, जिसके किनारे आपको हैदराबाद जैसा बड़ा शहर देखने को मिलेगा, निजामों का शहर है ना, हैदराबाद है। कावेरी, महानदी, तापी, कृष्णा, मूसी हैदराबाद के किनारे मूसी है, है ना, और वो किसकी सहायक नदी, किसमें जाकर के मिलती है? तो यहाँ पर जनता कावेरी, कृष्णा, तापी में अगर देखेंगे तो सही जवाब क्या होना चाहिए? सही जवाब होना चाहिए कृष्णा की है। अरे कृष्णा, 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 कृष्णा की सहायक नदी है, तेलंगाना के पास में जाकर के ये जाकर के हमारी मिल जाती है कृष्णा नदी में ना। कृष्णा की और सहायक नदी सबसे बड़ी तुंगभद्रा है, भीमा है, है ना, कोयना है, ये सभी की सभी हमारी कृष्णा की सहायक नदियां हैं, उसमें से एक मूसी भी है। संगई महोत्सव किस नॉर्थ ईस्ट का हमारा महोत्सव है? संगई, कई बार मैंने आप लोगों को ये बढ़ाया हुआ है, अभी देखते हैं कितने लोग यहाँ पर बताने वाले। बेटा एक एक क्वेश्चन बनाओ, मॉक टेस्ट छोड़ना नहीं है, इसीलिए आपका देखिए छुट्टी वाले दिन भी ये क्लास हो रहा है, ताकि आप ये पढ़िए, आपकी पढ़ाई में व्यवधान ना आए जो पढ़ने वाले। मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा या नागालैंड? <clears throat> संगाई फेस्टिवल मणिपुर। मणिपुर का बड़ा फेमस फेस्टिवल है संगई, जितने लोग यहाँ पर जानते हैं। मणिपुर में जगई, जगोई और संगोई, सगाई, ये दोनों फेस्टिवल होता है। तुम लोगों की अभी सगाई नहीं हुई है, सगाई फर्स्ट है ना, तभी होगी जब तुम लोगों की नौकरी लगेगी। उसके पहले जिसने सगाई करने की कोशिश की, नौकरी लगे बिना, कोई भी नौकरी लग जाए तभी सगाई वगाई करना, चाहे लड़की हो चाहे लड़का, नहीं तो फिर जानते ही हो हनी सिंह वाला गाना।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दिल्ली सल्तनत का सबसे कम समय पर तक शासन किसने किया? देखिए दिल्ली पर राज्य करने वाली जो हमारी डायनेस्टी है कौन कौन सी है? गुड़ खा तसला में, ठीक है। गुड़, गुड़ मतलब जैगरी होता है, खा, खा का मतलब होता है खाओ भैया, तसला एक पात्र होता है यूपी बिहार में, है ना, तसला। तो गुड़ से मतलब हो गया गुलाम वंश, है ना, ये हमारा। उसके बाद से खिलजी, सबसे छोटी बेटा, बहुत छोटी डेंसिटी थी, 1290 में शुरू हुई और 1320 में the end हो गई, है ना, यही सबसे छोटी है खिलजी। सबसे बड़ी कौन सी? तुगलक। तुगलक बेटा बहुत बड़ी है। तुगलक जो है ये हमारी कब शुरू हुई थी? तो ये हमारी 1320 में शुरू हुई थी और उसके बाद से 1414 ईस्वी तक चली थी। सबसे बड़ी है ये और सबसे छोटी खिलजी। तो पूछा कौन सा था? सबसे छोटी पूछा है, खिलजी को ऊपर टिक करो, देखना अंक मिलेगा, मिला अंक ना। आगे चलते पन्ना की खाने कहाँ पर है? मुझे लगता है कि सब ठोंक देंगे इस क्वेश्चन को। राजस्थान, यूपी, वेस्ट बंगाल या मध्य प्रदेश। तो जनता जब भी बोलेगी पन्ना खाने कहाँ है, हम मध्य प्रदेश का नाम आपके सामने आगे कर देंगे। मार देना, मार देना इसमें टिक। <laughs> प्रत्येक वर्ष कितने सेक्टर में नोबेल प्राइज दिए जाते हैं? 7, 4, 6, 5। <laughs> कितने सेक्टर में नोबेल प्राइज दिए जाते हैं बोलिए? तो प्रत्येक वर्ष जो है ये नोबेल प्राइज की अगर आप लोग बात करेंगे बच्चों, तो ये हमारे जितने सेक्टर में दिए जाते हैं वो हैं हमारे बिल्कुल 6 सेक्टर होते हैं, सभी को पता है। सबसे पहला आता है फिजिक्स केमिस्ट्री, है ना, भौतिक और रसायन। फिर उसके बाद से फिजियोलॉजी या आपको मेडिसिन के क्षेत्र में मिलता है, फिर उसके बाद से लिटरेचर के क्षेत्र में मिलता है, फिर पीस के क्षेत्र में मिलता है और इकोनॉमिक्स। कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6। आगे बढ़ते हैं। नीति निर्देशक तत्व का हमारा काम क्या है, मतलब किसका उद्देश्य है? Social and economic politic democracy, Gandhian democracy या इकोनॉमी। तो भैया गांव होने चाहिए, साफ सफाई होनी चाहिए, गांव में पंचायतें होनी चाहिए, स्त्रियों का सम्मान करो, स्त्रियों के, वर्करों को पैसा दो, ये सब जो सिद्धांत था अगर आप कहीं ना कहीं गांधी जी के आंदोलन पढ़ेंगे तो उससे मिलता जुलता था, लेकिन सोशल रिफॉर्म के लिए बनाया गया था। तो गांधीयन विचारधारा अगर हमारी जो थिंकिंग पूछेंगे तो गांधीयन थिंकिंग है, लेकिन डेमोक्रेसी जो है ये सोशल और इकोनॉमिकल हो जाएगी। <clears throat> सबसे कम गलनांक किसका होता है, मतलब पिघल जाता है, है? पिघल गया। हीलियम है, पोटेशियम है, टंगस्टन है या सल्फर है, सबसे कम गलनांक। यहाँ पे जनता बोलेगी सबसे कम गलनांक होता है हीलियम का, हीलियम सबसे जल्दी पिघल जाता है, बाकी के सब मेटल है। सबसे ज्यादा पूछेगा तो टंगस्टन का सबसे ज्यादा होता है, लेकिन पूछा था सबसे कम, तो सबसे ज्यादा टंगस्टन का होता है। जनता आधी यही बोल रही है, टंगस्टन का सबसे ज्यादा होता है। डब्ल्यू इसका सिंबल होता है, डब्ल्यू सिंबल होता है। राउरकेला है जो स्टील प्लांट है, ये कौन से हमारे राज्य में पड़ेगा? बेटा ब्राह्मणी नदी के किनारे राउरकेला है, कौन से राज्य में? वेस्ट बंगाल, झारखंड, उड़ीसा या बिहार? क्या लग रहा है आपको?
जनता जवाब मांग रही है, मोदी जी बताइए क्या लग रहा है आपको? तो मोदी जी बोल रहे हैं सर इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो उड़ीसा होना चाहिए। Orissa is the right answer. Orissa वाले मुस्कुराते हुए जवाब दे रहे हैं सर सही जवाब होना चाहिए उड़ीसा। यहाँ पर है the Indian Institute of Remote Sensing located in. Indian Institute of Remote Sensing कहाँ पे? बंगलुरु, हैदराबाद, अहमदाबाद या Doon? Dehradun, Doon, Doon. Doon express platform number तीन की जगह चार पर आ रही है। रिमोट सेंसिंग की बात कर रहे हैं, रिमोट सेंसिंग, बोलो बोलो ठाकुर। देहरादून फॉरेस्ट के साथ साथ यहीं पर है, तो देहरादून आपको हिंट भी दिया था। तो बेटा बेंगलुरु में किसका हेडक्वार्टर है? एच ए एल का हेडक्वार्टर है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड। इसरो का हेडक्वार्टर है बंगलुरु में, बना दिया है हमने, बहुत बढ़िया हेडक्वार्टर है। यहाँ पे लोग जो है बढ़िया खेल खेलते हैं। राजा पोरस और अलेक्जेंडर के बीच में लड़ाई कौन से साल में हुई? कब दोनों आपस में भिड़ गए? तेरह छब्बीस, तेरह सत्ताईस, तेरह सौ अट्ठाईस या तेरह सौ उनतीस? कब राजा पोरस और अलेक्जेंडर के बीच में लड़ाई हुई और इन दोनों ने जो है तहलका मचा दिया? <clears throat> तो 326 बिफोर क्राइस्ट में ये हमारे अलेक्जेंडर और पोरस के बीच में लड़ाई हुई थी। जितने लोग यहाँ पर बोले एक नंबर, उनका जवाब सही है। हमारे सौर मंडल में कितने ग्रह हैं? अरे तो हमारे चच्चा को भी पता है, <laughs> आठ, दस, नौ या सात। जनता बोलेगी सर यहाँ पे अगर सही जवाब की बात करेंगे तो हमारे सौर मंडलों में ग्रहों की संख्या है बहुत सारे हैं, लेकिन आठ जो है टिक करके आएंगे। अंक देखो मिला, मिल गया अंक, मजे करो। Which state is a not port city of the Arabian Sea? इनमें से कौन सा शहर अरब सागर का एक बंदरगाह नहीं है? पणजी है, विशाखापट्टनम है, मुंबई है या मैंगलोर है? कहाँ का बेटा? अरब सागर का एक बंदरगाह नहीं है, मतलब ये हमारे बंगाल की खाड़ी में है। सोचो सोचो रे बालमा, सोचो। तो बेटा अगर देखेंगे जो हमारा इंडिया एक पेनिनसुलर आइलैंड है, ये देखिए ये पेनिनसुलर है, यहाँ पे चचा क्या है? अरब सागर, यहाँ पे क्या है? बंगाल की खाड़ी। तो बेटा यहाँ पर पणजी कहाँ है? गोवा में है पणजी, है ना। विशाखापट्टनम चचा यहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम है, टिक कर देंगे यही हो जाएगा। आगे देखोगे मुंबई यहाँ पे है, मुंबई यहाँ पे है, मंगलौर यहाँ पे है, तो यहाँ पे आगे बढ़ गए, ठोको विशाखापट्टनम। इनमें से किसको ऑरेंज सिटी? अरे यार सोलापुर, नागपुर, नासिक, हम नहीं बढ़ेंगे, ये करेंगे नहीं, नागपुर है, नासिक को ग्रेप सिटी, सोलापुर को चादर के लिए। इनमें से कौन से अमेंडमेंट के तहत हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के जजेस की उम्र 60 से बढ़ा के बासठ साल कर दी गई रिटायरमेंट की? रिटायर किए जो है वो हमारे 60 से बढ़ा करके, पहले 60 हुआ करती थी चचा, अब बासठ में रिटायर हो गए। और हमारे जो हाई कोर्ट के जज के बाद सुप्रीम कोर्ट के पैंसठ पर रिटायर होते हैं। सत्रह, पंद्रह, उन्नीस या इक्कीस, क्या लगता है? <clears throat> जनता बोले सर इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है हमारे पंद्रह नंबर जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत ऐसा किया गया। 21 नंबर में सिंधी भाषा को जोड़ा गया था, 21 नंबर सिंधी भाषा को, तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है जो याद रखना है। 21 नंबर में सिंधी भाषा को और हमारे सत्रह नंबर पंद्रह नंबर जो है इसमें क्या किया गया था, हमारे यहाँ पर एज को साठ से बढ़ा के बासठ। बगलिहार जो नदी परियोजना है ये कौन से हमारे रिवर पे, बेतवा, चेनाब, सतलज या रावी? क्या लगता है मेरे साथियों क्या होना चाहिए? जनता बोले सर आप बोल रहे हैं बगलिहार, ये हमें लग रहा है जम्मू कश्मीर। हाँ तो जम्मू कश्मीर में जो नदी जाती है उनको पिक करो, पकड़ो उनको। तो बेटा जम्मू कश्मीर जो नदी जाती है वो चेनाब नदी है, बेतवा एमपी की है, ये पंजाब हिमाचल में बहती है, रावी पंजाब हिमाचल में बहती है। सही जवाब हो जाएगा चेनाब। तो बच्चों ये था हमारा आज का दिवाली स्पेशल क्लास जो यहीं पे खत्म होती है, क्योंकि देखिए पढ़ाई होती रहनी चाहिए इसलिए क्लास थी। कई लोग इसको रिकॉर्डेड फॉर्म में देख लेंगे। तो गाइस अगर आप हमारे किसी भी कोर्स पे जुड़ना चाहते हो तो नो डाउट ये कोर्स बहुत बढ़िया है। आप हमारे देखिए एसएससी का बैच थ्री जो कि अभी हम आपको बताएंगे, बैच थ्री जो कि 2022 के लिए, 2022 के लिए जिसमें मैं आपको पढ़ा रहा हूं, इंतजार की घड़ियां खत्म हुई तो एसएससी का बैच थ्री 2022 के लिए जिसमें आप इनरोल करना चाहते हैं, एक दिसंबर से क्लास शुरू होगी। तो पंकज चौबे नाम है तो पंकज सी से इस्तेमाल करिए यहाँ पर और 20% छूट का लाभ उठाइए, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, अगर आप Testbook पास मतलब कोई टेस्ट सीरीज के लिए इनरोल करना चाहते हैं, कोई नहीं, सारी टेस्ट सीरीज मत बहुत ही नॉमिनल सी कीमत पे है, तो ये रहा Testbook पास के लिए पीएससी पास और 30% छूट का लाभ उठाइए, मजे मारिए। उम्मीद करते हैं कि आज की क्लास में आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। एक बार फिर से सभी को हैप्पी दिवाली। अगली दिवाली में सरकारी नौकरी होनी चाहिए, समझ रहे हो कि नहीं? Bye guys and love you.